हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज के वीडियो में बात करने वाला हूं आपके फेवरेट टॉपिक, हमारे फेवरेट टॉपिक Hotel Management के बारे में। <laughs> इसी के बारे में तो मैं बात करता हूं। खैर, तो यार आज मैं बात करने वाला हूं कि should you do hotel management in 2021। तो बेसिकली आज मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या आपको Hotel Management 2021 में करना चाहिए या नहीं, किन लोगों को Hotel Management करना चाहिए और क्या बेसिकली कौन सा कोर्स उनको Hotel Management का करना चाहिए जो कि 2021 में बिल्कुल सही रहेगा। तो अगर आप Hotel Management करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए, इसे बहुत ध्यान से देखिएगा और एंड तक देखिएगा। साथ ही साथ जो लोग Hotel Management अभी कर रहे हैं और वो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपसे एक एंड में मैं एक क्वेश्चन पूछने वाला हूं, तो आप एंड में जाके उस क्वेश्चन को भी आप उसका आंसर दे सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा प्लीज। ये वीडियो बनाने का मकसद केवल ये है because अभी कोविड वाली सिचुएशन चल रही है, आपको सबको पता है कि क्या-क्या चीज़ें चल रही हैं, जॉब्स बहुत कम हैं अभी, जो लोग पहले से जॉब करते थे उन लोगों को वो जॉब फिलहाल कुछ लोगों की है, कुछ लोगों की नहीं है। जिन लोगों ने अभी अभी Hotel Management करा था उन लोगों को अभी जॉब नहीं मिल पाई है काफ़ी लोगों को। तो ये बहुत सारी सिचुएशन थी जिसको मैंने डिस्कस किया था अपने लास्ट वाले वीडियो में। इस वाले वीडियो में बेसिकली यही चीज़ को मतलब Next year, क्योंकि अभी स्टिल अनसर्टेनिटी बनी हुई है, तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इस बारे में एक वीडियो बनाया जाए कि आप लोगों को बताया जाए कि क्या अब Next year भी आपको कौन से कोर्सेज को चूज करना चाहिए, कौन से कुछ नहीं चूज करना चाहिए, या फिर किस में थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा वो रहेगा, दिक्कत वाली बात हो सकती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं उन लोगों के बारे में जो लोग सोच रहे थे कि उनको Degree in Hotel Management करना है। तो यार अगर मैं सही बताऊं तो Degree in Hotel Management 2020 वाले वीडियो में भी मैंने सेम चीज बोली थी, you can go for it, because देखो आप Hotel Management स्टार्ट करोगे 2021 में और जब तक आपका Hotel Management खत्म होगा लगभग 2024 या 2025 आ चुका होगा, यानी कि तब तक सिचुएशंस बहुत बदल चुकी होंगी, यानी कि ये जो कोविड वाला सिचुएशन तब तक जा चुका होगा और आपके लिए कोई भी ऐसा वाला इशू नहीं है कि आप लोग आ, कुछ सीख नहीं पाओगे या फिर आपकी ऑनलाइन क्लासेस ही चलती रहेंगी, ऐसा भी नहीं होगा। जब वैक्सीन आ जाएगी तो सब कुछ नॉर्मल ट्रैक पे आना शुरू हो चुका होगा। तो इसीलिए गाइस जो लोग डिग्री करने का सोच रहे हैं वो they do not need to worry about it, because अभी जो कोविड वाला सिचुएशन है वो फिलहाल फॉर द टाइम बीइंग है। जैसा हम देख सकते हैं कि वैक्सीन वगैरह एक साल तक में आ ही जानी है, तो आपका जो Hotel Management का कोर्स होगा जब तक आप कंप्लीट करोगे सब कुछ नॉर्मल ऑलमोस्ट ट्रैक पे होपफुली आ चुका होगा। तो इसलिए आपको ज़्यादा मतलब इस बारे में वो करने की ज़रूरत नहीं है। आपको अगर आप डिग्री करने का सोच रहे हो तो वो एक राइट चॉइस आपके लिए हो सकती है। अब बात आ जाती है Hotel Management के डिप्लोमा के बारे में कि should you do diploma in 2021 और नॉट। तो मेरे हिसाब से यार अभी अगर सिचुएशंस को देखा जाए तो उस हिसाब से 50-50% वाली चांसेस बने हुए हैं। मतलब ये है कि अभी ना तो वैक्सीन आई है और नॉर्मलाइज चीज़ें नहीं हुई है, इंटरनेशनल बॉर्डर्स भी नहीं खुल रहे हैं ढंग से, और जो मूवमेंट है, जो मूवमेंट होती है वो इतनी ओपन नहीं है। अभी आप देख सकते हैं फिर से लॉकडाउन कई जगहों पे लगना शुरू हो चुका है। और आप सब लोगों को पता है यार, जो डिप्लोमा कोर्स होता है वो बहुत शॉर्ट टर्म कोर्स होता है, मतलब कई जगह पे सिक्स मंथ से लेकर डेढ़ साल तक का ही कोर्स होता है। तो यानी कि जब आप Hotel Management में डिप्लोमा करने जाएंगे तब तक शायद मे बी सिचुएशंस नॉर्मल ना हुई हों। अगर नॉर्मल होने लगती हैं तो that is well and good, then you can go for it. But in case if it is not getting better तो आपको थोड़ा सा इस चीज में सोचना पड़ेगा, बिकॉज डिप्लोमा अगर आप करने जा रहे हैं उसके अगर एक साल में आप पास आउट होंगे और आपको जॉब के लिए कहीं ट्राई करना होगा और सिचुएशंस उतनी ज़्यादा नॉर्मल नहीं हुई होंगी तो डेफिनेटली आपको जॉब लेने में बहुत दिक्कत आएगी। बिकॉज सीन क्या है कि अभी जितने भी होटेलियर्स हैं मोस्टली जो हैं काफ़ी लोग अभी उनको जॉब की दिक्कत आ रही है, क्योंकि होटल्स में अभी उस हिसाब का बिजनेस नहीं है जैसा लॉकडाउन से प्री लॉकडाउन एरा में हुआ करता था। रीज़न ये है कि जो भी बिजनेस क्लास होटल्स हैं वहाँ पे जितनी भी बिजनेस मीटिंग्स होती थी, वो जो कुछ इतने सारे सारी चीज़ें हुआ करती थी वो टोटली अभी बंद हो रखी हैं। इंटरनेशनल क्लाइंटेल्स इतना आ नहीं रहा है, तो इस वजह से क्या है कि आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि जो प्री लॉकडाउन वाला फेज चल रहा था वो अभी फिलहाल एक दो साल तक चलने वाला है। वो थोड़ा उसको खुलने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो उस वजह से जो है होटल्स को अपना फिर से रैप अप करने में, बिजनेस ऊपर उठाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। और क्योंकि कुछ लोग अभी फ़िलहाल अनएम्प्लॉयड चल रहे हैं और कुछ लोग जो लोग नए नए पास आउट हुए हैं उनको जॉब्स नहीं मिली है, तो उस वजह से भी आपका कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। तो इस वजह से जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होंगी वो श्रिंक हो जाएंगी और जो कंपटीशन होगा वो थोड़ा सा टाइम के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो कुल मिला के बात यही है कि जितनी जल्दी अगर वैक्सीन आ जाती है या सब कुछ नॉर्मलाइज हो जाता है तो आप डिप्लोमा के लिए जा सकते हैं। बट इन केस अगर चीज़ें आपको लगता है कि नॉर्मलाइज नहीं हो रही है विद टाइम और थोड़ा सा मतलब टाइम लग रहा है चीज़ों को नॉर्मलाइज होने में, तो डिप्लोमा के लिए I think you should skip that, और डिग्री के लिए अगर आप जाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। क्योंकि डिप्लोमा लोग इसीलिए करते हैं कि यार जल्दी से जल्दी जॉब मिल जाए, बट अगर आपका वही मोटिव क्लियर नहीं हो पाएगा तो फिर तो डिप्लोमा का totally waste of time and energy हो जाएगा। बिकॉज यही चीज़ मैंने 2020 वाले वीडियो में बोला था, क्योंकि उस समय मुझे साफ दिख रहा था कि सिचुएशंस नॉर्मल नहीं होने वाली इतनी जल्दी, तो उसमें मैंने यही बोला था कि 2020 में आपको Diploma in Hotel Management नहीं करना चाहिए और उसके आपको रिजल्ट्स यहाँ पे दिख रहे होंगे। अभी तक छः महीने बीत चुके हैं, जिन लोगों ने अभी डिप्लोमा स्टार्ट किया रहा होगा अभी तक वो लोग ऑनलाइन क्लासेस ही ले रहे हैं। अब देखिए, क्योंकि डिप्लोमा शॉर्ट टर्म कोर्स होता है, छः महीने का, साल भर का कोर्स होता है, सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस में ही आप सब कुछ नहीं सीख सकते हैं, आपको प्रैक्टिकली चीजें करनी पड़ती हैं। अब जिन लोगों का जो कोर्स है वो इस समय में सिमट गया होगा या फिर जिन लोगों का कोर्स थोड़ा सा बचा हुआ होगा वो अब उतना कुछ नहीं सीख पाएंगे जो वो एक नॉर्मल डिप्लोमा में सीख सकते थे। और यही मेरा क्वेश्चन अभी जितने भी लोग जो Hotel Management कर रहे हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, यहाँ तक देख पा रहे हैं, तो उन लोगों के लिए एक क्वेश्चन है कि क्या चीज़ें आपने अभी तक सीखी हैं। अगर आप डिग्री से हैं, डिप्लोमा से हैं, नो मैटर व्हाट, आप लोगों ने क्या-क्या चीज़ें अभी तक सीखी हैं अपने Hotel Management के कोर्स में, साथ ही साथ प्रैक्टिकली क्या आपने कुछ सीख पाए हो अभी तक या नहीं।
तो ये क्वेश्चन का आप आंसर कमेंट में जरूर मुझे बताना, मुझे पता लगेगा एग्जैक्टली कि क्या चल रहा है अभी Hotel Management कॉलेजेस में। और साथ ही साथ ही आप लोगों के कमेंट से काफ़ी सारे लोगों को आइडिया लगेगा कि भैया अभी Hotel Management के कॉलेजेस में स्पेशली जो डिप्लोमा कर रहे हैं उन लोगों का चल क्या रहा है, और अगर ऐसा ही आगे भी चलेगा तो डिप्लोमा का कितना फ़ायदा होगा वो आप खुद समझ सकते हैं। तो कुल मिला के बात यह है कि 2021 में जब आप Hotel Management करने जाएंगे तो इन फैक्टर्स को जरूर ध्यान में रखना कि क्योंकि डिप्लोमा शॉर्ट टर्म कोर्स होता है और अगर सिचुएशंस नॉर्मल नहीं हुई हैं तो डेफिनेटली आपकी फिर ऑनलाइन क्लासेस ही चल रही होंगी, प्रैक्टिकल क्लासेस नहीं हो पाएंगी और उस वजह से काफ़ी दिक्कत आपको झेलनी पड़ सकती है। अगर आपकी प्रैक्टिकल क्लासेस नॉर्मल होने लग रही हैं और क्लासेस नॉर्मल चलने लग रही हैं तो आप डिप्लोमा कर सकते हो, लेकिन उसमें भी आपको एक फैक्टर ध्यान में रखना पड़ेगा कि क्या पहले जैसे जॉब्स अभी अवेलेबल हैं या नहीं। डिग्री की जहां तक मैं बात करूं तो क्योंकि आप लोगों को जैसे मैंने पहले ही बोला अभी 24, 25 तक आप पास आउट होंगे तो तब तक काफ़ी हद तक सिचुएशंस नॉर्मल हो चुकी होंगी, वैक्सीन मोस्ट प्रोबेबली एकदम परफेक्ट लेवल पे सब लोगों को लग चुकी होगी, पहले जैसे इंटरनेशनल बॉर्डर्स ओपन हो चुके होंगे, तो आप लोगों को उस चीज़ में वरी करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो I hope आप सब लोगों को थोड़ा सा आइडिया लगा होगा कि डिप्लोमा डिग्री जो लोग करना चाहते थे, जो लोग स्पेशली डिप्लोमा करना चाहते थे, should they go for it और नॉट, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो उनको ध्यान में रखने होंगे, वो चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ही अपना कोर्स करिएगा। साथ ही साथ यार आप SUBSCRIBE भी कर सकते हो मेरे चैनल को, और साथ ही साथ लाइक जरूर करना और कॉमेंट करना अगर आपको कोई क्वेरी है। इंस्टाग्राम पे फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा हो गए हैं मेरे, वहाँ पे भी मैं कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करने की कोशिश करूंगा, तो वहाँ पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। क्वेश्चंस आपको कुछ भी डीएम करना है, कोई भी मैसेज करना है, आप वहाँ पे मुझे डायरेक्टली कर सकते हैं। आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much, have a nice day, bye.